चोटी का शिम मंडी में शावन मास महोटसब में शिव महीमा का दौर जारी है और शिव भक्त शिव मंदिरों में भगवान भूरेनात के दर्शन कर रहे हैं और अपनी आस्था के शद्धा सुमन अरपित कर उनका आश्विवात ग्रहन कर रहे हैं वहीं शावन मास के तीसरे सोमवार को चोटी काशी मंडी में स्थेत प्राचिन भूतनात मंदिर में बाबा भूतनात के दर्शनों के लिए शिव भक्तों की काफी भीड देखने को बिले शद्धालों का मानना है कि शवण मास में सोमवार को भगवान भूलेनाथ के दर्शन करना शुभ माना जाता है क्योंकि सोमवार को भगवान भूलेनाथ का बार माना जाता है और इस दिन भूलेनाथ के दर्शन करने से मनुवांचित उफल की प्राप्ति की जा सकती है वहीं बाबा भूतनाथ मंदिर के महंत स्वामी देवानंद सरस्वती ने बताया कि शावण मास की तीसरे सुमवार को सैंकडों की संख्या में शद्धालों ने बाबा भूतनाथ के दर्शन किये और सुबह चार बजे से ही शद्धालों बाबा भूलेनाथ के दर्शन कर रहे ह उन्होंने बताया कि दर्शन करने से कई जन्मों के पून्य की प्राप्ति की जा सकती है महादेव का पुर्य देश में जो भी शिवाले हैं उसे आलेयों में वक्तों का विशेश दर्शन देला का प्राधान होता है बड़ी बड़ी लाइने लगी रहती हैं और लोगों को दर्शन करने का अच्छी सुजा से दर्शन करवाया जाता है आपको बता दें कि धार्मिक मानेताओं के अनुसार शावन मास में सोमवार को भुरेनात के दर्शन करना शुप माना जाता है और इस दिन दर्शन करने से हर मनुकामना पुरण होती है वहीं शावण मास के तीसरे सुमवार को शिव मंदिरों में शिव भक्तों की काफी भीड देखने को मिले में आपे हारे जो भी मनत मात पूरी मनत होते हैं एक सावन में विशेस सुमवार दिन विशेस फूजन के लिए माना जाता है इसलिए प्रत भी रखा हुआ और इसलिए मंदर में फूजन के लिए हैं